हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा आठवीं की हिंदी इकाई दो, पाठ चार, सौहार्द सौमनस्य। यह एक कविता है और इसके कवि हैं जहीर कुरैशी। तो पहले ज़हीर कुरैशी की जो उनके बारे में जो यहाँ पे परिचय दिया गया है उनका, वो हम देख लेते हैं। इनका जन्म हुआ था 1950 गुना मध्य प्रदेश में। परिचय, आपकी रचनाएँ अंग्रेजी, गुजराती, मराठी, पंजाबी आदि भाषाओं में अनुदित हो चुकी हैं। अनुदित यानी ट्रांसलेट हो चुकी हैं, अनुवाद हो चुकी हैं कई कई भाषाओं में। आपको इनकारपोरेटेड सम्मान, गोपाल सिंह नेपाली सम्मान प्राप्त हुए हैं, तो दो इनको ये महत्वपूर्ण सम्मान भी प्राप्त हुए हैं। इनकी प्रमुख प्रमुख कृतियाँ यानी प्रमुख रचनाएँ हैं एक टुकड़ा धूप, लेखनी के स्वप्न, चांदनी का दुख, भीड़ में सबसे अलग, पेड़ तनकर भी नहीं टूटा, गजल संग्रह, ये सभी इनकी रचनाएँ हैं। अब जो कविता हम पढ़ेंगे इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। पद्य संबंधी प्रस्तुत दोहों में ज़हीर कुरैशी जी ने छोटे बड़े के भेद मिटाने, नफरत, स्वार्थ आदि छोड़ने के लिए प्रेरित किया है। तो इस कविता के माध्यम से हम ये समझेंगे कि किस तरीके से कवि ने यहाँ पे कहना चाहा है कि जो छोटे बड़े यानी गरीब अमीर बड़े छोटे का जो एक बड़े आदमी छोटे आदमी मतलब एक अमीर गरीब के बीच जो फ़र्क होता है उसे मिटाने की बात कही इन्होंने। नफ़रत जो एक दूसरे के प्रति रहती है, अलग धर्म अलग जाति पंथ के बीच में जो नफ़रत होती है, स्वार्थ होता है जो, ठीक है, उसे यहाँ पे छोड़ने के लिए प्रेरित किया है। आपका मानना है यानी यानी कि कवि का मानना है कि अनेकता में एकता ही अपने देश की शान है। अनेकता में हमें पता है हमारे देश में अनेक अनेक धर्म के अनेक अनेक जात यानी अलग अलग जाति धर्म पंथ मजहब के लोग रहते हैं और वही सब एक मिलके तो हमारे भारत की वही तो शान है। अतः हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। चलिए अभी हम एक एक लाइन पढ़ेंगे बहुत ही अच्छे से और उसके बाद एक एक वर्ड का मीनिंग मैंने आपके लिए लिख के रखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। इस तरीके से मीनिंग मैंने आपके लिए लिख के रखा है तो ताकि आपको इजी लगे एग्ज़ाम के टाइम में, ठीक है, भावार्थ लिखने में आपको इजी लगे। ओके, क्योंकि कविता है, पढ़ाने के बाद आप भूल जा भूल सकते हो, लेकिन ऐसा लिखा रहेगा तो आप लिख सकते हो उसको, ठीक है। पहले पढ़ते हैं अच्छे से। वो छोटा मैं हूँ बड़ा, ये बातें निर्मूल, उड़कर सिर पर बैठती निज पैरों की धूल। नफरत ठंडी आग है इसमें जलना छोड़, टूटे दिल को प्यार से जोड़ सके तो जोड़। बहुत ही अच्छे दोहे हैं ये बच्चों। पौधे ने बांटे नहीं नाम पूछकर फूल, हमने ही खोले बहुत स्वार्थ के स्कूल। धर्म अलग भाषा अलग, फिर भी हम सब एक, विविध रंग करते नहीं हमको कभी अनेक। जो भी करता प्यार वो पा लेता है प्यार, प्यार नकद का काम है रहता नहीं उधार। जर्रे जर्रे में खुदा कण कण में भगवान, लेकिन जर्रे को कभी अलग न कण से मान।
इसलिए, इसीलिए हम प्यार की करते साज संहार, नफरत से नफरत बढ़े बढ़े प्यार से प्यार। भांति भांति के फूल हैं फल बगिया की शान, फल बगिया लगती रही मुझको हिंदुस्तान। हम सब जिसके नाम पर लड़ते हैं हर बार, उसने सपने में कहा लड़ना है बेकार। कितना अच्छा हो अगर जले दीप से दीप, ये संभव तब हो सके आए दीप समीप। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम कि टफ वर्ड्स की मीनिंग दिया गया है, बहुत ही कम है। हार्ड वर्ड की जो मीनिंग है वो कम ही है, सिर्फ एक निर्मूल यानी बिना जड़ की यानी निरर्थक, बिना किसी बात की, बिना अर्थ के, ओके, निरर्थक बातें, बेकार बातें। स्वार्थ, स्वार्थ यानी स्वार्थ हम सबको पता है। संहार यानी संभाल या सुरक्षित रखना। ज़र्रा यानी अत्यंत छोटा कण। चलिए अब एक एक करके मीनिंग समझते हैं। वो छोटा, यहाँ पे देखिए, वो छोटा मैं हूँ बड़ा, ये बातें निर्मूल। निर्मूल मतलब मैंने क्या बताया, निरर्थक बातें, बिना अर्थ की बातें, बेकार की बातें। ये बातें निर्मूल यानी बेकार की बातें हैं। उड़कर सिर पर बैठती निज पैरों की धूल, निज मतलब अपने, ओके, उड़कर सिर पर बैठती निज पैरों की धूल। धूल का मतलब होता है रज, ठीक है। अगर समानार्थी शब्द आता है आपको धूल के लिए तो आपको लिखना रहेगा रज। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ कवि कुरैशी लिखित सौहार्द सौमनस्य कविता से ली गई है। कवि कहते हैं कि दुनिया में कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता, व्यक्ति को छोटे बड़े में कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। छोटे बड़े की बातें निरर्थक होनी चाहिए, मतलब अमीर गरीब की ये जो बातें लोग करते हैं ये सब निरर्थक बातें होती हैं, बेकार की बातें होती हैं। निरर्थक यानी बेकार की बातें होती हैं। सो निर्मूल का मतलब क्या होता है, निरर्थक, निरर्थक मतलब बेकार। जो धूल अपने पैरों के नीचे होती है, जो हम देखते हैं हम पैरों को अपने, अपने पैरों से धूल को रौंदते हुए चलते हैं ना, और जो धूल पैरों के नीचे होती है वही धूल हवा से उड़कर कभी-कभी अपने सिर पर बैठ जाती है। यानी दुनिया में हम जिसे छोटा कहते हैं वह कभी-कभी अवसर पाकर बड़ा हो जाता है, इसीलिए हमें छोटे बड़े का भेदभाव नहीं करना चाहिए। ओके, अब देखो दूसरा वाला लाइन देखते हैं। नफरत ठंडी आग है, इसमें जलना छोड़, टूटे दिल को प्यार से जोड़ सके तो जोड़। बहुत ही अच्छी ये दोहे हैं। नफरत ठंडी आग है, तो देखो प्रस्तुत पंक्तियाँ ये बार बार आपको दिखेंगी यहाँ पे, तो हम इसको नहीं पढ़ेंगे, हम सीधा आते हैं नीचे से यहाँ की लाइन से। कवि के मतानुसार यानी कवि के अनुसार ठंडी आग ऊपर से भले ही लगे कि वह बुझ गई है, लेकिन अंदर ही अंदर वह जलती रहती है। नफरत भी उसी ठंडी आग के समान है। मनुष्य को इसमें जलना नहीं चाहिए। मनुष्य को अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या यानी जलन, जलस नहीं करना चाहिए। यदि मनुष्य से हो सके तो टूटे हुए दिलों को प्यार से जोड़ने का प्रयास करना चाहिए। देखो यहाँ पे ये कहा गया है, जैसे हम देखते हैं आग रहती है ऊपर से तो ठंडी दिखती है कि आग बुझ गई, पर नीचे से वो जलती रहती है। इसीलिए यहाँ पे कहा गया है कि जो मनुष्य होते हैं किसी से जलस होते हैं, किसी के प्रति ईर्ष्या होती है, उनको जलन होती है, वो नहीं करनी चाहिए, ठीक है। बल्कि क्या करना चाहिए, मनुष्यों को टूटे हुए दिलों को प्यार से जोड़ने का प्रयास करना चाहिए, नफरत से नहीं। पौधे ने बांटे नहीं, फूल वाला जो लाइन है यहाँ पे हमने देखा भी, पौधे ने बांटे नहीं नाम पूछकर फूल, हमने ही खोले बहुत स्वार्थ के स्कूल। स्कूल यानी स्कूल, विद्यालय, ठीक है। प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाह रहे हैं कि कोई भी पौधा हो, जब उसमें फूल आना शुरू हो जाता है तो पौधा नाम पूछ पूछ कर फूलों को नहीं बांटता है कि कौन अपना है उसे फूल दिया जाएगा और कौन अपना नहीं है उसे फूल नहीं दिया जाएगा। फूल वो सभी को देता है, कोई भेदभाव नहीं करता। वही इंसानों के बारे में कहते हैं कि हम इंसान अपने स्वार्थ के लिए ही सब कुछ करते हैं, बिना स्वार्थ के कोई काम नहीं करते। इसीलिए कवि ने कहा है कि हम इंसानों ने स्वार्थ का एक स्कूल खोल दिया है जिसमें सिर्फ अपने फ़ायदे देखते हैं। वहीं पौधे हम इंसानों से अलग हैं और निस्वार्थ भाव से बिना कोई भेदभाव के सभी पौधों को एक समान फूल देते हैं। देखो हम देखते हैं बगीचे में जो फूल होते हैं तो यहाँ पे वही कहा गया है कि यहाँ पे जो अलग अलग पौधे हैं वो पूछ पूछ कर फूलों को नहीं बांटता कि कौन सा फूल इस पे जाएगा कौन सा फूल नहीं। पूरे बगीचे का जितने भी फूल होते हैं वो एक समान होते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से इंसानों को भी भेदभाव नहीं करना चाहिए, हर काम बिना स्वार्थ के करना चाहिए, ठीक है, सेल्फिश नहीं बनना चाहिए। धर्म अलग भाषा अलग, यहाँ पे हमने देखा धर्म अलग भाषा अलग, फिर भी हम सब एक, विविध रंग करते नहीं हमको सभी, हमको कभी अनेक। तो यहाँ पे अनेक मतलब बहुत सारे, विविध यानी विविध का मतलब क्या होता है, बहुत सारे, अलग अलग। तो यहाँ पे कहा गया है प्रस्तुत पंक्तियों में प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि कह रहे हैं कि भारत एक विशाल देश है, ठीक है, बड़ा देश है। इस देश में विविध राज्य यानी अलग अलग राज्य हैं। प्रत्येक राज्य की अपनी अपनी भाषा, खान पान, वेशभूषा एवं संस्कृति है। हर राज्य की हम देखते हैं हमारे देश में जितने भी राज्य हैं, ठीक है, उसका अलग अलग राज्य यानी स्टेट अलग अलग, जैसे उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, ये सारे अलग अलग राज्य हैं, मध्य प्रदेश, ठीक है, राजस्थान, गुजरात, सब अलग अलग राज्य हैं, स्टेट हैं। तो वहाँ का खान पान मतलब वहाँ का खाना पीना जो होता है, वहाँ के डिशेस अलग होते हैं। खान पान यानी उनके खाने का स्टाइल, पहनने का स्टाइल, वेशभूषा यानी पहनने का स्टाइल, जो उनका पहनावा होता है वो होता है वेशभूषा। संस्कृति यानी जो उनका कल्चर होता है वो सब अलग अलग है। प्रत्येक राज्य के पास अपनी अपनी कला, नृत्य एवं संगीत की धरोहर है। देखते हैं हम साउथ में कैसे देखते हैं अलग अलग डांस होता है, ठीक है, जैसे कथकली भरतनाट्यम और महाराष्ट्र में लावनी वगैरह हुआ, गुजरात में हम देखते हैं कि गरबा हुआ तो ये अलग अलग चीज़ें हैं ना। वहाँ की संस्कृति, नाच गाना, शास्त्रीय संगीत सब कुछ अलग है। फिर भी हमारे भारतीय शास्त्रीय संगीत ने सभी को एकता के सूत्र में बाँध रखा है। जो शास्त्रीय संगीत है वो सबको एकता के सूत्र में बाँध रखा है। हमारे देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख व ईसाई, सिख ऐसे आएगा यहाँ पे, ठीक है, सिख ये नहीं आएगा, ऐसा रॉन्ग है, ऐसा लिखना है। वह ईसाई, ये सभी प्रमुख धर्म हैं। इनके अलावा प्रत्येक धर्म में कई जातियाँ हैं। सभी के अपने अपने धर्म के अनुसार त्यौहार हैं। अब देखो, जैसे अगर हम हिंदू की बात करें तो इसमें अलग अलग जात है ना। हिंदू हिंदू में जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र अलग अलग हैं। मुस्लिम में भी ऐसे ही हैं, सिख में भी कोई हम देखते हैं कोई जाट है, कोई सरदार है, ऐसे होते हैं ना। और उसमें भी अलग अलग, ये तो मेन है, और इसमें भी अलग अलग जातियाँ होती हैं। और सभी के अपने अपने धर्म और जाति के अनुसार त्यौहार भी होते हैं। सभी एक दूसरे के त्योहारों में बड़े प्यार से शरीक होते हैं। ऐसा होने के बावजूद भी हम सब एक हैं। ओके, भारतीयता की भावना ने हमें आपस में बनाया हुआ है। भारत में देश, भारत में ढेर सारी, ये यहाँ पे ऐसे आएगा, ढेर सारी या बहुत सारी आप लिख सकते हो, देर नहीं, ढेर सारी भाषाएँ होने के बावजूद भी हिंदी भारतीय एकता की कड़ी बनी हुई है। सभी भाषाओं में लिखा गया साहित्य हमारे देश की संस्कृति को दर्शाता है। इस प्रकार हमारे देश में विविधता होने के बावजूद भी एकता है, ठीक है। जो भी करता प्यार, जो भी करता प्यार वो पा लेता है प्यार। प्यार नकद का काम है, रहता नहीं उधार। नकद यानी हम देखते हैं नकद यानी नकद उधारी आपको पता है, नकद यानी कैश होता है, तुरंत दो तुरंत लो, तुरंत कैश दो तुरंत सामान लेके जाओ। उधारी का मतलब क्या होता है, चलो बाद में पैसा देंगे। तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है, प्रस्तुत पंक्तियाँ, ये तो हम पता है, लाइन रिपीट हो रही बार बार। दुनिया में यदि व्यक्ति किसी से प्यार करेगा तो उसे प्यार के बदले में प्यार ही मिलेगा। किसी को भी समाज में सम्मान और प्यार अपने आप नहीं मिलता। प्यार तो नकद का काम है, वह कभी उधार नहीं रहता। नकद का काम यानी मतलब तुरंत नकद दो, तुरंत काम करो। उधारी वाला काम नहीं कि आज हम किसी से प्रेम पूर्वक रह रहे हैं तो वो हमारे साथ कल होगा, कल हमसे प्यार मोहब्बत से रहेगा वो इंसान, ठीक है। कोई भी हो, दोस्त हो, माँ बाप हो, अगर हम वो हमसे अच्छे से रह रहे हैं तो हमें भी उनके साथ अच्छे से रहना है। ऐसा नहीं कि चलो आज तुम अच्छे से रह रहे हो तो एक टाइम आएगा तो जब मैं भी अच्छे से रहूँगा, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता।
ज़र्रे ज़र्रे में खुदा कड़कड़ में भगवान, ठीक है, वो वाला हम देखते हैं। ज़र्रे ज़र्रे का मतलब क्या होता है? कण कण, यानी पार्टिकल्स, माइन्यूट पार्टिकल्स, छोटे छोटे पार्टिकल्स। और कण कण का भी मतलब होता है कण कण, छोटे जो कण होते हैं, छोटे एकदम पार्टिकल्स। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ, ये लाइन बार बार आ रही हैं तो उसे हम नहीं देखेंगे। कवि कहना चाहते हैं जैसे ज़र्रे ज़र्रे यानी अत्यंत छोटे कण में खुदा होता है, वैसे ही कण कण में भगवान है। देखो जो मुस्लिम होते हैं वो क्या कहते हैं कि ज़र्रे ज़र्रे में खुदा है। हिंदू क्या कहते हैं? कण कण में भगवान है। बात तो दोनों सेम ही हुआ, ज़र्रे ज़र्रे का मतलब भी कण कण, कण कण का मतलब ज़र्रे ज़र्रे मतलब छोटे छोटे अत्यंत छोटे कण में भी भगवान है, खुदा है। लेकिन ज़र्रे को कभी कण से अलग नहीं मानना चाहिए, बिल्कुल सही, ये तो दोनों सेम ही है ना। यहाँ कवि समझाना चाह रहे हैं कि कोई भी धर्म हो सब अच्छे होते हैं, सभी धर्म के भगवान का सम्मान करना चाहिए, किसी तरह का भेदभाव नहीं करना चाहिए। भगवान हो या खुदा सब एक ही है, सभी को सम्मान करना चाहिए और अमन चैन से रहना चाहिए। इसीलिए हम प्यार की करते साथ संहार, नफ़रत से नफ़रत बड़े, बड़े प्यार से प्यार। तो संहार का मतलब संभाल के, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा लिखा गया है, कवि कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार किसी बगीचे में, जस्ट मिनट, हम्म, इसीलिए हम प्यार से प्यार की, इसीलिए हम प्यार की करते साथ संहार, नफ़रत से नफ़रत बढ़े, बड़े प्यार से प्यार। कहने का मतलब है देखो, इसीलिए हम क्या करते हैं, हम प्यार से रहते हैं, इस प्यार को बहुत ही संभाल के करते हैं, ठीक है। हर इंसान, हर एक व्यक्ति, हर जीव से हम क्या करते हैं, बहुत ही संभाल के, बहुत ही जतन से, बड़े स्नेह से सबसे हम रहते हैं, क्योंकि नफ़रत करने से नफ़रत बढ़ता है और प्यार करने से प्यार बढ़ता है। देखो सिंपल सी बात है, हम नफ़रत फैलाएंगे तो नफ़रत फैलेगा, प्यार फैलाएंगे तो प्यार फैलेगा। यहाँ पे दिया हुआ है कि हम्म, यहाँ पे ये थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है। देखो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि हमें प्यार को बहुत ही, इसीलिए हम प्यार की करते साथ समार, जो भी हमसे प्यार से रहता है उसे हम बहुत ही सम्मान पूर्वक, उससे हम सम्मान पूर्वक रहते हैं, बहुत ही प्यार से रहते हैं, क्योंकि जब नफ़रत करेंगे तो सामने वाला भी नफ़रत करेगा, ठीक है। हम अगर किसी से नफ़रत करेंगे तो जिससे हम नफ़रत कर रहे हैं वो भी तो हमसे नफ़रत करेगा, और अगर हम उससे प्यार से रहेंगे तो वो भी प्यार से रहेगा, तो प्यार बढ़ेगा, ठीक है। अगर हम देखिए अलग अलग धर्म के लोग हैं, एक दूसरे को देख के जलेंगे तो दूसरा इंसान भी जलेगा, इससे क्या होगा, बहुत ही नफ़रत फैलेगा। लेकिन प्यार से रहेंगे तो प्यार बढ़ेगा। कहने का मतलब ये है।
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये जो है ना, ये लाइन थोड़ी सी गलत है, मैंने आपको समझाया कैसे नफ़रत से नफ़रत बढ़े, मतलब नफ़रत करने से नफ़रत बढ़ता है और प्यार करने से, प्यार देने से प्यार बढ़ता है, ठीक है। तो ये लाइन रॉन्ग है, ओके। भांति भांति के फूल हैं, भांति भांति यानी अलग अलग प्रकार के, भांति भांति का मतलब क्या होता है, अलग अलग प्रकार के। भांति भांति के फूल हैं, फल बगिया की शान, फल बगिया लगती रही मुझको हिंदुस्तान। अलग अलग प्रकार के फूल हैं पूरे बगिया में। उसी तरीके से शान यानी कि क्या होता है, सम, शान यानी गर्व, ठीक है। तो यहाँ पे कवि कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार किसी बगीचे में विभिन्न प्रकार के फल फूल लगे रहते हैं तो उस बगीचे का दृश्य बड़ा ही मनमोहक होता है, देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। उसी तरह वो तरह तरह के फूल भी, भांति भांति यानी भांति भांति लिखा है ना, भांति भांति यानी देखो यहाँ पे भांति भांति यानी तरह तरह के फल फूल लगने से बगीचे की शान बढ़ती है। उस बगीचे को देखकर कवि को हिंदुस्तान का एहसास होता है और वो कामना करते हैं कि बगीचे में इसी तरह विभिन्न प्रकार के फूल फल लगते रहें और बगीचे की शान बढ़ाते रहें। हमारा देश भी तो इसी तरीके से है, पूरा देश एक है, एक बगिया की तरह है और उसमें जितने भी अलग अलग धर्म जात के लोग हैं वो फूल की तरह हैं, जो अलग अलग रंग के फूल, अलग अलग गंध, अलग अलग महक, अलग अलग कलर के फूल के होते हुए भी बगिया हैं तो वो बगिया के ही फूल। इसी तरीके से भले ही अलग अलग धर्म जात पंथ के लोग हमारे देश में हैं, पर वो हैं तो सबके सब हिंदुस्तानी ही, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन देखते हैं, नेक्स्ट पैराग्राफ। हम सब जिसके नाम पर लड़ते हैं हर बार, उसने सपने में कहा लड़ना है बेकार, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं, ईश्वर के नाम पर सभी लोग आपस में धर्म, वंश, जाति, भाषा व संप्रदाय के मुद्दे पर लड़ते झगड़ते हैं। हर धर्म में हम देख रहे हैं, ठीक है, कभी मंदिर के लिए झगड़ा, कभी मस्जिद के लिए, कभी चर्च के लिए, कभी गुरुद्वारे के लिए, इस तरीके से झगड़ा होते रहते हैं। मतलब ईश्वर के ही नाम पे, ईश्वर ने ही तो सबको बनाया है और सारा ईश्वर जितने भी हम अलग अलग नाम से पुकार रहे हैं वो सभी एक ही है। लेकिन यहाँ पे वही कहा गया, उस ईश्वर ने ही कवि के सपने में आकर कहा कि उसके लिए इस प्रकार लोगों का लड़ना झगड़ना उन्हें अच्छा नहीं लगता, यह सब व्यर्थ यानी बेकार, अर्थात मानवता के खिलाफ अमानवीय है, इंसानियत के लिए ये बेकार है, लड़ना झगड़ना सब बेकार है, भगवान के नाम पर मत लड़ो, भगवान का कहने का मतलब ये है।
कितना अच्छा हो अगर जले दीप से दीप, ये संभव तब हो सके आए दीप समीप। समीप का मतलब होता है पास में, ठीक है? तो दिया कब जल सकता है? जब दो दिया एक साथ कैसे जल सकता है? जब दोनों को पास में लाया जाए। इसी तरीके से हमारे बीच प्यार कैसे बढ़ सकता है? अलग अलग धर्म, जाति, पंथ के बीच में कैसे हो सकता है? जब एक दूसरे के करीब रहें, एक दूसरे की भावनाओं को समझें। तो कवि चाहते हैं कि सभी भारतवासी आपस में मिलजुल कर रहें। अतः वह कहते हैं कि उस वक्त कितना अच्छा होगा जब सभी भारतीय एक दूसरे की भावनाओं का आदर करना सीख जाएँ। यह तभी संभव हो सकता है जब सभी लोग आपस में एक मत होकर एकता स्थापित करें। ठीक है? तो किस तरीके से दो दिया को पास में लाने से दूसरा दिया जल उठता है, उसी तरीके से जब सब लोग आपस में एक मत रहेंगे तभी एकता स्थापित होगी, तभी हम सब खुशहाल रहेंगे, हमारा देश तरक्की करेगा। बच्चों आई होप कि आपके लिए ये हेल्पफुल रहे, आपको समझ में आया होगा। मुझे उम्मीद करती हूँ कि ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है? क्योंकि मैंने एक एक पैराग्राफ का यहाँ पे मीनिंग आपको लिखा है ताकि अगर आपको भावार्थ आए तो आप अच्छे से समझ सको, लिख सको। और एक एक पैराग्राफ को अगर मैं आप ऐसे याद करते हो तो याद भी हो जाएगा और आप एग्ज़ाम में अच्छे से लिख भी पाओगे, ठीक है? कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स साथ शेयर कर दीजिए। और कोई वीडियो चाहिए या प्रश्न उत्तर का वीडियो चाहिए, एक्सप्लेनेशन का चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए, ओके? ओके, तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक एक करके। ओके।